जो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने data में font का color कैसे चेंज कर सकते हैं using VBA macros सो पहले हम कुछ data को copy कर लेते हैं अपनी नई sheet font color के अंदर अब हम इसमें देखेंगे कि हम font का color है वो किस त्रीके से change कर सकते हैं सो मैं अभी इसको नॉर्मल कलर दे देता हूँ सारे डेटा को अब हमें इसे चेंज करना है मैक्रो से सो हम चलते हैं विजुल बेसिक एडिटर में सो यहाँ पर मैंने एक पहले से ही मॉड्यूल क्रेट किया है पहले है, font color के लिए है और अब हम यहाँ पर create करेंगे एक नया macro सो गाईस सबसे पहले जैसे हम ने पहले भी बताया कि हमें उस range को mention करना होता है, जिस range के लिए हमें कोई भी action perform करना है, जैसे कि हमारी यहाँ पर range है A1 से C6 और इसी का हमें color change करना है So मैंने सबसे पहले यहां पर range mention कर दी अब हमें इसका font का color change करना है तो मैंने इसलिए font choose किया और यहाँ पर different-different actions available हैं जो हम font के लिए apply कर सकते हैं font keyboard कर सकते है color और इस तरह अद्यूते तरह से different-different actions है अब हमेर यह यहां पर color change करना है तो मैंने यहां पर color mention कर दिया, so guys font.color की help से हम यहाँ पर different different 8 colors में से color choose कर सकते हैं, और यहाँ पर मैं सारे color mention कर देता हूँ, red, white, black, blue, green, green, cyan, magenta, and red, white, black, blue, green, I think one is remaining, red, white, black, blue, green, and one is yellow, so these are the different 8 colors which we can change through font.color, so इनके इलावा अगर आप कोई भी color choose करना चाहते हैं, कोई भी color font का चेंज करना चाहते हैं, तो हमें वो color.index से करना पड़ेगा, font.colorindex, और यहाँ पर आप color index के लिए 1 से लेकर 56 तक कोई भी value चूज कर सकते हैं, आप यहाँ पर 1 to 56 कोई भी value चूज कर सकते हैं, अपने font को चेंज करने के लिए, तो हम इस macro को run करके देखते हैं, कि यह किस तरीके से run होता है, मैंने F8 key प्रेस करी, और हमारा macro data का color जो है, चेंज हो गया red, अब white हो गया, black, blue, green, cyan, magenta, yellow, और color index 1 is black, so black हो गया, आप यहाँ पर color index में कोई भी value चूज कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर 10 कर सकते हैं, जैसे मैं इस line को execute करता हूँ, so हमारा change हो गया color, इस तरीके से आप कोई भी 1 to 56 value चेंज कर सकते हैं, so guys, I hope you like this video, आज के इस video में इतना ही, if you like this video, please visit our website gyanocean.com और हमारे चैनल को subscribe कीजे, so that you can get the notification of latest videos, thank you.